नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका Sam Study Classes में आज मैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा Nobel Prize 2019 में 2019 में Nobel पुरसकार किस किस को दिया गया है तो इसके बारे में जानेंगे तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे नए है आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन पानी के लिए आप बगल में दिख रहे बेल आइकन को भी प्रेस कर ले तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं नोबल प्राइज सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं कि नोबल प्राइज क्यूं दिया जाता है किस के लिए दिया जाता है ये कहां से शुरुआत हुई तो Nobel Prize के अगर मैं बात करता हूँ, तो Nobel Prize के बारे में, Nobel Prize Alfred Nobel के जन्म दिवस 10 दिसंबर को जो मनाया जाता है हर साल, उस पर दिया जाता है, अगर देखा जाए तो सबसे पहले Chemistry, Chemistry रसायन विज्ञान में, Literature साहित्य में, Physics भौतिक में, और Medicine भौतिक चिकित्सा, और अगर आप Nobel Prize, Nobel Peace Prize दिया जाता है, यह सांती का पुरस्कार है, यह सांती के शेत्र में, यह तो यह 6 शेत्रों में दिया जाता है, अच्छा बात करते हैं, Nobel Peace Prize दिया कौन सी कंट्री देती है, यह देती है, Sweden, Sweden 5 शेत्रों में देती है, Chemistry, Literature, Physics, Medicine और Economics के शेत्र में, और Nobel Peace Prize जो दिया जात आचा ये देने वाले कौन-कौन से ये किसके द्वारा दिया जाता है तो पहला है Nobel Assembly at the Karolinska Institute जो की देता है Physics और Medicine के शेत्र में Physics और Medicine के शेत्र पीस के बारे में जहां रखना बड़ा important है बहुत ज्यादा important है Peace जो Award देती है Peace Nobel Prize वो देती है Norwegian Nobel Committee आचा इसके अलावा है Royal Swedish Academy of Science ये आपको देती है Economics, Chemistry and Physics के शेत्र में इसके अलावा Swedish Academy जो आपको प्रोवाइड करती है ये literature के शेत्र में प्रोवाइड करती है तो चलिए देखते हैं इस बार अलग-अलग शेत्रों में किन-किन लोगों को ये Award दिया गया है तो बात करते हैं Nobel Prize in Physics बहुतिक में किस-किस को ये Nobel Prize दिया गया है पहले है James Peebles ये America और Canada के मतलब citizen है इनको दिया जाता है इनका जन्म अमेरिका में हुआ था और इन्होंने का citizenship भी लिया हुआ है इनको दिया गया है for the theoretical discovery in the physical cosmology के शेत्र में इन्होंने बहुत सारे सिध्धान्त कुझे बहुत सारे rules निकाले ब्रहमांड के बारे में तो इनको इस शेत्र में दिया गया ये American है James Peebles दूसरे है Michael Mayer Switzerland के है ठीक है इनके बारे में जाते है Michael Mayer के बारे में अगर हम जाने तो ये Switzerland के हैं और डीडियर कलोज को दिया गया ये Switzerland के बैग्यानिक है इनको किस शेत्र में दिया गया ब्रहमांड के विकास के अश्यर को प्रकट करने और दूर के सूरी की परिक्रमा लगाने के ग्रहों की खोज के लिए इन दोनों को मतलब एक तो Michael को और दूसरे डीडियर क जो एवोर्ड दिया गया है फिजिक्स में इन दोनों लोगों को दिया गया है तो ये एक तो Switzerland के बैग्यानिक है और ये भी Switzerland के ही है तो देखते हैं अगला किसको दिया गया है Chemistry में जो एवोर्ड दिया गया है वो रसायन विज्ञान में दिया गया है जोन बी गुड्स इनफ को जोन बी गुड्स इनफ एंड एम स्टैनले को दिया गया है अकिरा योशिनो को दिया गया है तो ये हैं United States के ये और इनके बारे में बता दो अभी तक के ये सबसे ओल्ड जिनको Nobel Prize दिया गया in chemistry अचा इनको दिया क्यों गया है इन्होंने lithium आयन बैटरी के तक्निकी की छेतर में क्रांती लाई है क्रांती का मतब इन्होंने बहुत सारे मतब lithium जो बैटरी होती है electronics items में use किया जाती है उसको इन्होंने मतब इसमें और innovative काम किया है अच्छा काम किय तो इसलिए इनको इन तीनों लोगों को दिया गया है तो यह भी इन यह इस्टैनले है यह भी United States के है और अकिरा जो है वो आपके जापान के है तो इन तीनों लोगों को रसायन के शेतर में दिया गया है Nobel Prize in Chemistry Nobel Prize in Physiology और Medicine के शेतर में तीन लोगों को दिया गया है यह है Greg Semenja and Sir Peter and William J. Kellyn इन लोगों को दिया गया है इन्होंने क्या किया है कोशिकाओं की भावना और अक्सीजन की उपलब्दता के अनकूल होने की उन्होंने खोज की एक्शली इन्होंने क्या किया है कि हमारी बोडी में जो अक्सीजन है वो किस तरीके से काम करता है इन्होंने इसकी खोज की है इसलिए इन तीनों लोगों को किस चिकित्सा के शेत्र में अवोर्ड दिया गया है तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट अवोर्ड नोबल प्राइज इन लिट्रेचर ओलगा को यह 2018 में नॉमिनेटेड हुई थी लेकिन किसी कारण की वज़ा से इनको एवोर्ड नहीं दिया गया है और इस बार के जो एवोर्ड दिया गया है 2019 का वो पीटर हैंड के को दिया गया है 2019 यह औस्टरिया के रहने वाले हैं इन् नोने कारे के लिए जो भासाई सरलता के साथ परिदिया और मानो अनुभो की विशस्ता का पता लगाया इन्होने तो इनको इस शेत्र में d여 गया है चलिए आगे देखते हैं अगला जो डिया गया है U इकनोमिक्स के शेत्र में, अर्थसास्त्र के शेत्र में ये तीन लोगों को दिया गया है, एक बहुत important बात है, इसमें मैं बता दो कि एक भारत के अच्छे अर्थसास्त्री बोल सकते हैं, अब अर्थसास्त्री हैं, अभिजीत बेनर जी, लेकिन ये इन्होंने अमेरिका का से अच्छा ऑस्तर डूपलो को दिया गया है माइकल क्रेमी को दिया गया है इन्होंने क्या किया है गरीबी सी निपटने के लिए अपने एक्स्पैरिमेंट किये एक्स्पैरिमेंटल अप्रोच के इनको ये अवोर्ड और इनको इनको ऑवोर्ड प्रेजेंट किया गया थे तो इनको अबय आहमद आली को दिया गया है तो ऐक्चिली दिया क्यों गया है इननोंने अपने पडोशी द्स है इस्टीश02 को इनको ऋने इसके साथ में जो बॉचर छीनल गई इसल्एन को सांति का पुरसकार दिया गया है, दोस्तों ये थे कुछ Nobel Prize 2019 के जिनको दिये गए हैं, तो दोस्तों आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसको सेयर करें अपने दोस्तों तक जरूर सेयर करें, थैंक यू